चलिए शुरुआत करेंगे नया टॉपिक, नया सब्जेक्ट, अकाउंटिंग और ऑडिटिंग। सबसे पहले मैं आपको इसका सिलेबस समझा देता हूँ, ये आपको ज़रूर पता है। पेपर फर्स्ट, पेपर फर्स्ट में यूनिट तीन, यूनिट तीन में समाजशास्त्र है, मैनेजमेंट है और ऑडिट अकाउंट है। अब जो डिस्कशन करने जा रहे हैं वो ऑडिटिंग एंड अकाउंटिंग का होगा, अंकेक्षण और लेखांकन। तो सबसे पहले थोड़ा सिलेबस पर बात कर लेते हैं, अंकेक्षण और लेखांकन। ठीक, टोटल सिलेबस में कितने बिंदु लिखे हुए हैं आपके? तीन। पहला बिंदु है लेखांकन का। बहुत अच्छे से सिलेबस समझ लीजिए ताकि आगे दिक्कत नहीं आए। दूसरा पार्ट है अंकेक्षण का और तीसरा पार्ट है बजट। क्लियर? अंकेक्षण के कितने भाग हैं? सॉरी, लेखांकन के तीन भाग हैं। अंकेक्षण के कितने भाग हैं और बजट के कितने भाग हैं? दो। इसका मतलब कोई आपसे ये समझे कि अंकेक्षण और लेखांकन का जो सिलेबस है, इस सिलेबस में कितने टॉपिक हैं आप करना, तीन टॉपिक है, एक, दो और नंबर तीन। फर्स्ट लेखांकन accounting, second auditing and third budget या बजटिंग। लेखांकन में तीन पॉइंट अपने को पढ़ने हैं। पहला पॉइंट क्या पढ़ना है इसमें? दोहरा लेखा प्रणाली। दोहरा लेखा प्रणाली, इसका जनरल इंट्रोडक्शन देखेंगे, सामान्य परिचय देखेंगे। तो दोहरा लेखा प्रणाली का सामान्य परिचय, introduction, general introduction of double entry system. अगला टॉपिक क्या देखेंगे? वित्तीय विवरण का विश्लेषण की तकनीक। वित्तीय विवरण विश्लेषण तकनीक। और तीसरे में दो प्रकार के लेखांकन देखने हैं। तीसरे पॉइंट में समाज का उत्तरदायित्व है, तो उत्तरदायित्व है।
और इसको देखो इंग्लिश में सिलेबस और निकाल के आपको बता दूंगा मैं, उत्तरदायित्व और सामाजिक। बात समझ में आ गई। ये लेखांकन में पहला जो अपना टोटल तीन यूनिट है, उसमें जो पहली यूनिट है, पहली यूनिट में तीन बातें पढ़ेंगे और पहली यूनिट पूरी हो जाएगी। दूसरी यूनिट में चार बातें पढ़नी है, तीन बातें। एक पढ़ना है इसका अर्थ क्या है, अंकेक्षण का उद्देश्य क्या है, और इसके चार प्रकार पढ़ने हैं। चार प्रकार। पहला प्रकार पढ़ना है सामाजिक, तो सोशल पढ़ेंगे, सोशल ऑडिटिंग। समाज में क्या देखेंगे, समाज का निष्पादन। अभी देखो सिलेबस याद करते हैं, तो निष्पादन अंकेक्षण। फिर सरकार का क्या देखेंगे, सरकारी उत्तरदायित्व है, सरकारी दक्षता। और बजट दो प्रकार के पढ़ने हैं अपने को, एक तो जीरो बेस बजटिंग, शून्य आधारित बजट, और एक निष्पादन या परफॉर्मेंस। बात समझ में आ गई? ये लीजिए। अब आपको कोई पूछे कि सिलेबस, सिलेबस पूरा बोर्ड पे लिखा हुआ है। सिलेबस को याद करने के, मेमोराइज करने के कई सारे तरीके होते हैं। एक तरीका ये भी है कि ये अकाउंटिंग है, ये ऑडिटिंग है और ये बजटिंग है। तो डबल ए बी आपका सिलेबस है, अकाउंटिंग, ऑडिटिंग और बजटिंग। लेखांकन में डबल एंट्री सिस्टम के बारे में है। उसके बाद में वित्तीय विश्लेषण, तो ये टेक्निक्स हैं। किसकी टेक्निक्स पढ़नी है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट की एनालिसिस की टेक्निक अपन देखेंगे। और तीसरा सर, सामाजिक उत्तरदायित्व है, रिस्पॉन्सिबिलिटी और सोशल अकाउंटिंग। तो ये तो रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, ये सोशल होगी। क्यों याद करना है? परीक्षा में मुझे पक्का विश्वास है कि आप अगर ये क्लास ठीक से सुन रहे हैं तो उत्तर तो सारे करके आएंगे ही आएंगे, साथ में आपके दिमाग में ये चीज़ और दिखेगी कि सिलेबस के पहले बिंदु के दूसरे पार्ट के इस वाले भाग से क्वेश्चन आया हुआ है, ये भी आपको दिखेगा। समझ में आ गई बात? थोड़ा रिपीट कर लीजिए। लेखांकन में तीन बातें पढ़ेंगे, अंकेक्षण में तीन बातें पढ़ेंगे और बजट दो पढ़ेंगे। अब कोई आपको पूछे कि लेखांकन में कितनी चीज़ें पढ़नी है, तो आप कहना देखो लेखांकन में टोटल कितनी चीज़ें पढ़नी है, तीन। पहली दोहरा लेखा प्रणाली का सामान्य परिचय, general introduction of double entry system हो गया। फिर पढ़ना है वित्तीय विवरण विश्लेषण की तकनीक, technique of financial statement analysis. And third one is types देखने हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी और सोशल। ये एक पार्ट पूरा हो गया सिलेबस में। क्या क्या आ सकता है? दोहरा लेखा प्रणाली का सामान्य परिचय क्या है, इसकी विशेषता लिखिए। वित्तीय विवरण विश्लेषण की कोई दो तकनीक के नाम लिखिए। उत्तरदायित्व लेखांकन किसे कहा जाता है, पंद्रह शब्द में लिखिए। सामाजिक लेखांकन किसे कहा जाता है, पंद्रह शब्द में लिखिए। कंप्लीट हो गई पहली यूनिट। दूसरी यूनिट में क्या लिखा हुआ है, ऑडिटिंग। अंकेक्षण होता है, आप किसी चीज़ को लिखा पढ़ी कर ले, लिखा पढ़ी करने के बाद में उस पूरे का क्या करना आपको, जांचना कि ये सही हुआ या नहीं हुआ है, उसको अंकेक्षण बोला जाता है। और ये जो अंकेक्षण है इसमें अर्थ देखना, इसका उद्देश्य क्या है, प्रकार चार है, सोशल, परफॉर्मेंस, एफिशिएंसी और गवर्नमेंट। तो कैसे याद रखेंगे इसको, कैसे याद रख सकते हैं? पहला क्या है, सोशल, उसके बाद में परफॉर्मेंस, एफिशिएंसी और गवर्नमेंट। ठीक है। एसपीजी स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप होता है ना, एसपीजी में लगा हुआ commando, S P G E, E S P G याद रख लेना। E for efficiency, S for P for और जी फॉर गवर्नमेंट। और दो प्रकार के बजट देखने, परफॉर्मेंस और जीरो, तो पी जेड देखना आपको, बस हो गया काम पूरा। ये आपका पूरा सिलेबस। सिलेबस की क्लास जैसे अभी कितनी सात आठ मिनट की क्लास हुई होगी, इस आठ मिनट की क्लास को वापस बैक करके एक बार पूरे सिलेबस को रिकॉल कर लो। कोई नींद में जगाए, यार ये बजट कहाँ लिखा हुआ, आपका ना बजट है वो हमारे ऑडिटिंग अकाउंटिंग में है, और बजट हमें केवल दो पढ़ने हैं। पहले बजट क्या है, पहले जीरो लगा देंगे, शून्य आधारित, और दूसरा शून्य का निष्पादन करना है बजट में। ये लो साहब, अब परीक्षा में आए कि निष्पादन बजट और शून्य बजट में अंतर लिखो, तो आपके दिमाग में सिलेबस दिखेगा कि शून्य बजट हमें अलग से बताया गया, निष्पादन बजट अलग से। ये हमारे ऑडिट अकाउंट की यूनिट थर्ड का, ऑडिट अकाउंट यूनिट थर्ड का सेगमेंट है बजट, ये सिलेबस में लिखा हुआ है। समझ में आ गई बात ही?
वो ये पूछ ले, लेखांकन का लिखा हुआ है, बोले यहाँ लिखा हुआ, अंकेक्षण में क्या देखना, अंकेक्षण का अर्थ क्या होता है, इसका मीनिंग क्या है, अर्थ, इसका उद्देश्य क्या है, और चार प्रकार। चार प्रकार कैसे याद रखेंगे? E S P G, E for efficiency मतलब दक्षता, एस फॉर सामाजिक, पी फॉर परफॉर्मेंस निष्पादन और जी फॉर गवर्नमेंट। हो गया पूरा। लेखांकन में क्या पढ़ना है? तो सबसे पहले तो जो डबल एंट्री सिस्टम है, डबल एंट्री सिस्टम, इसका थोड़ा जनरल इंट्रोडक्शन देख लेंगे और उसके बाद में कुछ वित्तीय विवरण विश्लेषण की तकनीक देख लेंगे और फिर दो प्रकार के लेखांकन, पी और जेड। ठीक, लेखांकन। तो देखिए लेखांकन वाले में क्या लिखा हुआ है, उत्तरदायित्व और सामाजिक, सॉरी इसमें देखना अपने को R responsible, R S S R याद रह जाएगा। ये आपका पूरा syllabus हो गया। syllabus पे इतनी बार मैंने क्यों इसको जोर दिया है, syllabus ही है जो कुछ है वो एग्जाम में syllabus से सीधे सीधे क्वेश्चन उठाता है। वो पूछे अंकेक्षण का उद्देश्य बताओ पंद्रह शब्द में, आपको क्लियर होना चाहिए ना कि भाई ये syllabus में लिखा हुआ है इसलिए यहाँ से पूछा गया है। सारी रामायण बाँच ली पूरी इधर उधर की, पता नहीं चला syllabus में क्या लिखा हुआ है, तो वो फिर ब्लंडर है। सिविल सर्विसेज की तैयारी में एकमात्र आपका सिलेक्शन का आधार होगा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन और आपका syllabus. जिसने syllabus को पर काम कर लिया अच्छे से उसका चांस ज़्यादा बढ़ता है, पचास परसेंट वो एक्स्ट्रा हो जाता है और उसे, ठीक समझ में आ गया। चलिए अब लेंगे अपने क्वेश्चंस पे। ये सारे पीडीएफ मिलेंगे आपको इस क्लास के बगल में देखेंगे व्यू पीडीएफ में। यहाँ तो आपको इतना फ़ायदा और है कि इस syllabus में आपको सारे के सारे क्वेश्चन हैं वो टॉपिक वाइज समझ में आ रहे हैं आपको कि देखो कैसे क्वेश्चन आते हैं। syllabus के अलावा एक भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आता है। इसमें कुछ क्वेश्चन आपको अलग मिल सकता है, क्यों? क्योंकि पहले syllabus कुछ अलग था, कुछ अब नया syllabus है। तो लिखा हुआ कि मिश्रित जनरल प्रविष्टि क्या है, डबल एंट्री सिस्टम से क्वेश्चन है, दोहरा लेखा प्रणाली से। परवर्ती विश्लेषण की दो विधियों के नाम लिखो, वित्तीय विवरण विश्लेषण की तकनीक से क्वेश्चन है। उत्तरदायित्व लेखांकन के संबंध में चार उत्तरदायित्व के अंदर उत्तरदायित्व लेखांकन से क्वेश्चन है। वित्तीय विवरण पत्र विश्लेषण टेक्निक से क्वेश्चन है। कोष प्रवाह विश्लेषण तकनीक सीधा वित्तीय विवरण विश्लेषण तकनीक से प्रश्न है। स्थिति वितरण क्या है, प्रकट करना, कोई दो बिंदु लिखो, पहले बैलेंस शीट था। वित्तीय विवरण विश्लेषण के कोई दो उद्देश्य लिखो, सीधा सीधा क्वेश्चन है। शुद्ध कार्यशील पूंजी, पहले पूंजी syllabus में थी। सामाजिक लेखांकन को परिभाषित कीजिए, सीधा सीधा क्वेश्चन है। उत्तरदायित्व लेखांकन से सीधा क्वेश्चन है। फॉर्मूला लिखना है, शोध क्षमता और ऋण क्षमता, ये वित्तीय विश्लेषण की तकनीक है। परिचालन चक्र विधि पहले syllabus में था।
लेखांकन की दोहरी प्रविष्टि के संदर्भ में बताओ। कार्यशील पूंजी का परिचालन पहले सिलेबस में था। सामाजिक लेखांकन क्या है? उत्तरदायित्व लेखांकन क्या है? अंकेक्षण का अर्थ उद्देश्य बताओ। सरकारी अंकेक्षण के बारे में बताओ। दक्षता या कुशलता अंकेक्षण बताओ। सामाजिक अंकेक्षण बताओ। दक्षता अंकेक्षण बताओ। बार बार वही वो क्वेश्चन, वही वो क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। देखिए ये होता है अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लेते हैं और सिलेबस देख लेते तो। निष्पादन बजट और शून्य आधारित बजट के बारे में बताओ, सीधा सीधा क्वेश्चन है। भारत सरकार की शून्य आधारित बजटन क्यों अपनाया गया बताओ, शून्य आधारित बजट पर क्वेश्चन है। बजटन से, बजटिंग से आप क्या समझते हैं? परंपरागत बजट और शून्य आधारित बजट, ये परंपरागत कहाँ से आ गया? पहले सिलेबस में चार प्रकार के बजट लिखे हुए थे पुराने सिलेबस में। निष्पादन बजट है सरकार, शून्य आधारित बजट, आंतरिक निरीक्षण और आंतरिक अंकेक्षण में अंतर बताओ, स्थिर व लोचशील बजट के कोई पांच अंतर बताएं। ये पहले सिलेबस में बजट के कई प्रकार लिखे हुए थे। मेरा कंसर्न ये है, समझाने का मुद्दा ये है कि आपको ये जो 10 मिनट की क्लास, 12 मिनट की क्लास हुई, अगर इसको बार बार आप देखते हैं और सब छोड़ देते हैं तो भी एक बहुत अच्छी स्थिति में आते हैं। आपको समझ में आ गया कि यार पूछता तो सीधा सिलेबस की लाइन उठा के वो कोई सा भी एक वर्ड नहीं है जो बाहर से पूछा हुआ है। सिलेबस में जो लिखा हुआ है उसके आगे प्रश्नवाचक चिन्ह लगा के पूछता है वो, तो आपको ये ध्यान रखना है। अब आते हैं अपने टॉपिक पर। सबसे छोटा सिलेबस मुझे लगता है कि पूरे आरएएस के सिलेबस में ऑडिटिंग एंड अकाउंटिंग का ही है, मुझे ऐसा लगता है। बहुत लिमिटेड आपको 20 पेज के नोट्स हैं ये कंप्लीट, सारा सिलेबस आ गया इसमें। तो क्लास सुन ले थोड़ा सा, नहीं सुने और केवल नोट्स भी पढ़े आप तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि नोट्स इस हिसाब से सिस्टमेटिक तरीके से ऑर्गेनाइज्ड किए गए हैं, व्यवस्थित किए गए हैं। कोई अगर स्टूडेंट नोट्स पढ़ के जाता है वो अपने आप को बेहतर स्थिति में पाता है। फिर भी थोड़ा रिवीजन की क्लास है तो आप सुन ले मोटा मोटी, ठीक रहेगा। लेखांकन क्या है, पहले लेखांकन को समझेंगे, फिर लेखांकन की विशेषता देखेंगे, लेखांकन के उद्देश्य देखेंगे, लेखांकन के कार्य देखेंगे, कुछ एक दो चीज़ एक्स्ट्रा भी ली है। लेखांकन कितने प्रकार का होता है, इकहरा क्या होता है, दोहरा क्या होता है, दोहरा लेखा प्रणाली अपने पूरे सिलेबस में लिखा हुआ है, और एक दोहरा लेखा प्रणाली के लाभ क्या हो सकते हैं, दोहरा लेखा प्रणाली की कमियां क्या है, एक महाजनी बही खाता और देख लेंगे क्या होता है। लेखांकन प्रक्रिया के चरण कौन कौन से हैं, फिर वित्तीय विवरण विश्लेषण। कुल मिला के जो पहला टॉपिक है कौन सा, लेखांकन, उस पर अब बात शुरू करेंगे।
स्ट्रेस फ्री रहना है, याद हो जाएगा आराम से, तनाव की दिक्कत ही नहीं हो। क्लास कोई मैं कोई दूसरे ग्रह से तो आया नहीं, नहीं समझ में आएगा तो यहीं तैयार मिलूंगा, वापस पढ़ा डालूंगा। क्या है अपने कुछ ऐसा तो है नहीं कि वो कोई विदेश से कोई आए हुए तो एक घंटे के लिए, मैं तो यहीं खड़ा हूँ, वापस से पढ़ा दूंगा पूरा, तीन बार रिवीजन करवा दूंगा, चौथी बार में अपने आप याद हो जाएगा, क्वेश्चन का अभ्यास करवा दूंगा पूरा, बचेगा क्या। ठीक है, तो सबसे पहले हाँ अपना जो लेखांकन है इसके syllabus में क्या लिखा हुआ है बताओ एक बार और रिकॉल करो। लेखांकन के तीन भाग कर लेते हैं इसके, अभी देखो याद हो जाएगा कंप्लीट। पहला क्या लिखा हुआ है? पहला लिखा हुआ है दोहरा लेखा प्रणाली। दोहरा लेखा प्रणाली, बहुत ध्यान से इसको देखना, दोहरा लेखा प्रणाली। दूसरा क्या लिखा हुआ है? वित्तीय विवरण विश्लेषण की तकनीक। और तीसरे में दो चीजें पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे उत्तरदायित्व और सामाजिक लेखांकन। इधर देखो ध्यान से, ये आपका पहला यूनिट है। अब यहाँ पे मैं क्वेश्चनवाचक चिन्ह लगाता हूँ, यहाँ पे मैं प्रश्नवाचक चिन्ह लगाता हूँ, यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह लगाता हूँ और यहाँ पे उल्टे से चलो। सामाजिक लेखांकन क्या है? आरएस की खूबसूरती है कि 50 शब्द हर एक पॉइंट पे याद हो गए syllabus के तो आप बन जाएंगे। सामाजिक लेखांकन पे 50 वर्ड आपको तैयार होने चाहिए। उत्तरदायित्व लेखांकन पे 50 शब्द तैयार करेंगे। वित्तीय विवरण विश्लेषण में अलग अलग तकनीक लिखी हुई है, सात आठ तकनीक, उन पर पंद्रह पंद्रह शब्द तैयार करने। दोहरा लेखा प्रणाली क्या है इसका अर्थ जानेंगे, इसके विशेषताएं जानेंगे।
इसके लाभ जानेंगे, इसकी थोड़ी कमियां क्या वो जानेंगे, और अंतिम सवाल है इसके चरण क्या वो जानेंगे। देख लो, ये आपका पूरा पहली यूनिट कंप्लीट हो गई, जबकि पहली यूनिट आपको पाँच से सात नंबर दिला के जाएगी। याद हो गया? तो पर ह्यूमन नेचर है, सिलेबस में नहीं लिखा लेखांकन का अर्थ क्या है, पर थोड़ा सा इसको फेंकालॉजी तो कर ही लेंगे, लेखांकन क्या होता है कैसे, फिर सीधा दोहरा लेखा प्रणाली पर आ जाएंगे। पर दोहरा लेखा प्रणाली समझने से पहले थोड़ा इकहरा लेखा प्रणाली पर भी जानेंगे। स्ट्रेस फ्री रहना, मैं याद करवा रहा हूँ आपको। यहाँ से शुरू कर रहे हैं, यहाँ से, ये अपना सिलेबस का पहला बिंदु है। ठीक है, पढ़ाया नहीं आपको, याद करवाया जाएगा, अभी याद करवाएंगे। ये लेखांकन की फेकालॉजी लिखी हुई है आप, क्योंकि आपके पास प्रिंट है इसलिए यहाँ लिखा हुआ कि लेखांकन प्रणाली का उद्भव मानव सभ्यता के साथ ही हो गया था। जब से मानव ने सभ्यता का विकास किया तब से लेखा पढ़ी करता था, छोटी मोटी कर लेता था, अपने हिसाब से कर लेता था। एक किलो गेहूं दिया और पाँच किलो प्याज लाए ऐसे। मानव की याद रखने की क्षमता सीमित होती है और जब व्यापार और उद्योग में लेन देन की संख्या बहुतायत में होती है तो लेन देन लिखने की परंपरा आरंभ हुई। लिखने की कला की लेखांकन कहलाता है। दिन में हर एक दुकान आपके पास में हजारों प्रकार के लेन देन होते हैं, उसको लिख लिया, उसको लेखांकन बोलते हैं। ऐसे ही फेंकालॉजी लिख ली। एक प्राचीन कहावत है, पहले लिख पीछे दे, भूल पड़े तो कागज से है, अर्थात भूल चूक से बचने के लिए लेखांकन किया जाता है। क्या ये परीक्षा में आने लायक चीज़ है ना भाई? ये फेंकालॉजी है, ये लिखा हुआ है कि भाई लेखांकन बहुत पुराना है, आपके दादाजी परदादाजी परदादाजी के दादाजी से चलता आ रहा है। क्यों लिखा? याद इतना रहता नहीं है, दिन के कितने सारे व्यापार व्यवहार होते हैं तो व्यापार व्यवहार को लिख लिया, that's all. लेखांकन की विशेषता क्या होती है? ये लेखांकन की विशेषता, दोहरा लेखा प्रणाली तो आगे आएगी, अभी लेखांकन के बारे में। लेखांकन की पहली विशेषता, लेखांकन कला, विज्ञान, वाणिज्य तीनों है। लेखांकन एक कला भी है, लिखने की कला, लिखने का एक साइंस भी है, और वाणिज्य कॉमर्स तो है ही है। तो क्या ये काम की लाइन है ना? लेखांकन में केवल मौखिक व्यवहारों को दर्ज किया जाता है। हाँ, जो मौखिक व्यवहार होते हैं उनको दर्ज कर लिया जाता है। लेखांकन में व्यवहारों की पहचान, मापन, अभिलेखन, खतौनी, वर्गीकरण, सारांश लेखन, विश्लेषण, संप्रेषण आदि प्रक्रिया शामिल होती है। आगे टॉपिक में लाइन आ रही है और आगे लिखा हुआ कि प्रत्येक लेन देन को मुद्रा में लिखा जाता है। हाँ, कितने रुपए दिए, कितने आए, ऐसे नहीं कि छः किलो प्याज गए, प्याज का मूल्य लिख लेंगे, साठ रुपए के प्याज दिए, साठ रुपये लिखेंगे, छः किलो प्याज नहीं लिखते जनरली लिखित में, क्योंकि मौद्रिक लेन देन लिखे जाते हैं। ये जो दोनों लाइन है अभी तक की, ये क्या शुद्ध फेंका लॉजी। लेखांकन के क्या उद्देश्य है भाई? सिलेबस में तो केवल दोहरा लेखा प्रणाली लिखा हुआ है, अपन टोटल अकाउंटिंग के बारे में जानते हैं। उद्देश्य क्या है? लेन देन को व्यवस्थित कर लेंगे, अभिलेखन कर लेंगे, लाभ आने का सही पता लग जाता, शाम को इतना दिया इतना लिखा हुआ होता तब।
व्यवसाय की आर्थिक स्थिति का पता लग जाता है भाई, चिट्ठा बैलेंस शीट की क्या चल रहा है। और व्यवसाय में हित रखने वाले पक्षकारों को सूचना उपलब्ध करवाते हैं। चार पार्टनर हैं तो लिखा हुआ होता, शाम को डायरी देख लेते हैं कितना है कितना गया, ऐसे पता नहीं चलता है। ये भी फेंकालोजी है। सर फेंकालोजी तो पढ़ा क्यों रहे हो? बस आपको एक जनरल इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ मैं कि रीडिंग मार के आगे बढ़ जाना। लेखांकन के कार्य क्या है? कार्य है कि व्यवसाय संबंधित लेन देन को लिखेंगे, विभिन्न पक्षकारों को वित्तीय सूचना को आदान प्रदान, कानूनी आवश्यकताओं को पूरा करना और आवश्यक समायोजन करना, कोई काम का नहीं। यहाँ से असल में अपना गेम शुरू होता अब। तो लेखांकन का जो बेसिक आपको चीज़ बताई उसमें तो देखो ज़्यादा माथापच्ची करनी नहीं है, वो तो ऐसे ही बता दी कि लेखांकन होता क्या है। तो आप कहेंगे कि सब लेखांकन का मतलब है कि व्यापार व्यवहार में अगर बहुत सारे ट्रांजेक्शन होते रहते हैं, याद नहीं रखते हैं, मानव की मस्तिष्क की एक सीमा है, इसलिए उनको क्या कर लिया, नोट डाउन कर लिया, लिख लिया, ये लेखांकन कहलाता है। समझ में आ गई बात ही। लेखांकन नहीं, रेखांकन नहीं, लेखांकन की प्रणाली, ये कुछ त्रुटियां जिनको आपको सुधार कर लेना है। यह है लेखांकन प्रणाली, दो प्रकार की होती है। लेखा लेखा दो प्रकार का, अभी समझा दूंगा आपको। एक होता इकहरा, एक होता दोहरा, दोनों को समझा देता हूँ। यहाँ से अपना टॉपिक देखो, सिलेबस में लिखा हुआ दोहरा लेखा प्रणाली का अर्थ, विशेषता, लाभ, कमियां। तो लेखांकन का लाभ, अर्थ, कमियां नहीं, दोहरा लेखा प्रणाली का। दोहरा लेखा प्रणाली होता है क्या, समझ लेते हैं। देखो ना तो मैं कोई चार्टेड अकाउंटेंट हूँ, ना मैं चार्टेड अकाउंटेंट वालों को पढ़ा रहा हूँ। अपने को पंद्रह शब्द में एक क्वेश्चन आएगा, उसका उत्तर लिखना, आगे बढ़ना है। कॉमर्स नहीं सीखना। ये सर सी आर क्या होता है, ये डी आर क्या होता है, ये जर्नल कैसे तैयार किया जाता है, तलपट कैसे बनाए जाते हैं, कौन से चरण में बनाए जाते हैं, सब भरम है। पंद्रह शब्द में एक आएगा, दोहरा लेखा प्रणाली को परिभाषित करो, लिख के आगे बढ़ जाना है, फिर जीवन में कभी काम में नहीं आएगा। तो आप अगर ये उम्मीद करें कि पूरी कॉमर्स अपन पढ़ेंगे तो वो बेकार की बात है। सीधा सीधा जानेंगे, देसी भाषा में बता देता हूँ आपको क्या होता है, ठीक है ना। मैं चार्टेड अकाउंटेंट हूँ कि मुझे उन चीज़ों का उस लेवल तक पता हो, ना उसकी मुझे ज़रूरत लगी, ना आपको ज़रूरत है। याद रखें इस परीक्षा के लिए। देखो एक है इकहरा लेखा। अब अगर अकाउंटिंग की लेखा की बात करें, लेखांकन की, इकहरा, और एक है दोहरा। और सहूलियत क्या करी अपने लिए, केवल ये कहा कि दोहरा लेखा प्रणाली के बारे में बता दो, वो भी सामान्य परिचय सिलेबस में लिख दिया इन्होंने पहले ही कि कहीं आप इसकी खुदाई करने लग जाओ कि अब तो बस पूरा तैयार करेंगे। हाँ देखो एक्चुअली इकहरा लेखा प्रणाली और दोहरा लेखा प्रणाली में बहुत सामान्य सा अंतर मैं बताऊँ आपको देसी तरीके से। इकहरा लेखा प्रणाली, चाय की जो थड़ी वाला होता है वो एक छोटी सी डायरी रखता है, उसमें उस एक ही पक्ष को लिखता जाता है। फला फर्नीचर हाउस में पंद्रह चाय गई, फला व्यक्ति को दस चाय भेजी, इस बार्बर शॉप को पंद्रह चाय दी, इस दुकान वाले को दस चाय दी। वो इसमें दो खाते वाते कुछ नहीं होते हैं, वो केवल माल और व्यक्ति सब एक ही लाइन में लिख डालता है कि तीन सौ रुपये की चाय आज फर, फला शोरूम में दी है, डेढ़ सौ रुपये की चाय इधर दी है। तो वो बस अपनी एक छोटी सी डायरी रखता है, उसमें लिखता जाता है। शाम को मिला लेता है कि आज सोलह सौ रुपये की मैंने चाय बेच दी है, that's all. समझ में आ गया? इसका मतलब खाता एक ही प्रभावित हो रहा है इससे, कह लेखा, अर्थात ऐसी लेखा प्रणाली इसमें केवल एक ही खाता हो, यहाँ पे कोई डीआर नहीं, कोई सीआर नहीं है, उसको चाय वाले को मतलब भी नहीं क्या डीआर सीआर होता है। उसने कहा कि मैं डीआर सीआर में क्यों उलझूंगा, मुझे पता है कि मैंने तीन सौ रुपये की चाय वहाँ फर्नीचर हाउस को दी है, कल वो तीन सौ रुपये ले आऊँगा छुट्टी, क्या डी आर सी आर है। तो एक पक्ष प्रभावित कर रहा है केवल, सीधी सीधी एंट्री, उसको तो बोलते हैं सिंगल एंट्री। और डबल एंट्री क्या होती है, इसमें कम से कम, ज़्यादा हो सकते हैं पर कम से कम दो खाते प्रभावित होते हैं, जिसमें एक पक्ष को तो डीआर लिखा जाता है और दूसरे पक्ष को सीआर लिखा जाता है, डेबिट और क्रेडिट लिखा जाता है। चाय गई, रुपए आए, सामान आया, सामान गया, अमाउंट आया, इस प्रकार के जो सिस्टम होते हैं जिसमें कम से कम दो खाते प्रभावित हों, कम से कम दो वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, ज़्यादा भी हो सकते हैं पर कम से कम दो खाते प्रभावित होते हैं, उसे दोहरी लेखा प्रणाली बोलते हैं, जो कि आप बड़ी बड़ी कंपनीज, कोई अच्छा इंडस्ट्री उसमें देखते हैं कि भाई आपके पास में सत्रह हज़ार रुपये तो आए हैं पर उसके बदले में आपका माल गया है, फ्रीज बेचा है, तो बेचने वाली एंट्री अलग होगी, पैसे आने वाली एंट्री अलग होगी, ताकि मिलान हो जाए शाम को, पता लगा कि रुपये तो आए एक लाख सत्तर हज़ार, फ्रीज निकल गए बीस, यार दस फ्रीज के पैसे आए सत्रह हज़ार के हिसाब से, तो एक लाख सत्तर हज़ार, दस फ्रीज और कहाँ गए, तो माल निकला पैसे आए, तो पैसे का और माल का हिसाब शाम को बराबर होना चाहिए। समझ में आ गया? देसी तरीका है याद बताने का कि कम से कम दो खाते प्रभावित हो रहे हैं, हैं? एक पक्ष को डीआर एक को सीआर, कि मान लो आपने चार कूलर बेचने तो एक कूलर की रेट है पंद्रह सौ रुपये। इससे सिंपल तरीका और कोई नहीं है डीआर सीआर को समझने का, बहुत देसी तरीका, नॉर्मल तरीका है, आपकी एक छवि बन जाए मोटा मोटी। पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, और इधर फिर एक दो तीन चार, चार नगा आपने कूलर के बेचे, रुपए कितने, चारों का मिलान कर लो, हाँ भाई इधर चार आ गए, इधर छः हज़ार रुपये आ गए, तो ये हिसाब बराबर बैठ गया आपका। तो इतना आसान होता ना तो सीए की पढ़ाई दुनिया की सबसे टफ पढ़ाई नहीं होती। कोई सीए मेरी क्लास देख रहा है, कॉमर्स वाला वो मर जाएगा डुबकी लगा के कि कैसे मास्टर हैं जो कॉमर्स कैसे पढ़ा रहे हैं। कॉमर्स नहीं, मैं तो केवल जनरल इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ कि इसको दोहरा लेखा प्रणाली बोलते हैं। परीक्षा में क्या आएगा उसकी बात अब कर लेता हूँ।
इक्यारह लेखा प्रणाली पर पंद्रह शब्द आएंगे एक हज़ार साल में एक बार, क्योंकि सिलेबस में नहीं लिखा हुआ है। सिंगल एंट्री सिस्टम, सिस्टम नहीं सिस्टम। इस प्रणाली के प्रत्येक व्यवसायिक लेन देन का एक ही पक्ष होता है, इसलिए प्रत्येक लेन देन को लेखा पुस्तकों में एक ही स्थान पर लिख लिया जाता है। दोहरी लेखा प्रणाली, डबल एंट्री सिस्टम, ये एक, ये परिभाषा आपको परीक्षा में पूछेगा, इसको याद रखना है। दोहरा लेखा प्रणाली, यहाँ से आपकी परीक्षा में लिखना शुरू करना है। एक बच्चे को पूरी दोहरा लेखा प्रणाली का पूरा नॉलेज है, कॉमर्स से उसने पढ़ाई करी, चार्टेड अकाउंटेंट है, पर ये पंद्रह शब्द नहीं आ रहे हैं उसको कि मैं क्या लिखूं, तो जीरो देगा एग्जामिनर फिर। और एक बच्चा आर्ट्स का, उसको पता ही नहीं डबल एंट्री सिस्टम क्या होता है, उसने परिभाषा याद कर रखी है, वो लिख के आ जाएगा, नंबर आ गए। तो अब इसको याद करते हैं। दोहरा लेखा प्रणाली ये एक विश्व स्तरीय व विश्वसनीय लेखा प्रणाली है जिसमें प्रत्येक व्यवसायिक लेन देन के कम से कम दो पक्ष होते हैं। क्या लिखेंगे? विश्वसनीय है, विश्व स्तरीय है। एक पक्ष को नाम में डेबिट और दूसरे पक्ष को क्रेडिट लिखा जाता है। इस प्रणाली में दो ही पक्षों का लेखा किया जाता है, अतः इसे दोहरा लेखा प्रणाली कहा जाता है। इस प्रणाली के सिद्धांत का वर्णन चौदह सौ चौरानवे में लुकास पेसियोली ने डी कंपोजिट स्क्रिप्चर नामक किताब में किया। क्या सीख, क्या समझ में आया इससे? इससे आपकी इतना समझ में आया कि दोहरा लेखा प्रणाली क्या होती है। दोहरा लेखा प्रणाली होती है कि एक विश्व स्तरीय, ठीक है, एक विश्व स्तरीय विश्वसनीय लेखा प्रणाली है। तो ऐसा भी इसकी परिभाषा लिख लिख सकते हैं दूसरे तरीके से, एक विश्वसनीय, पारदर्शी, वैज्ञानिक और विश्व स्तरीय मान्यता प्राप्त। मैं जो वर्ड लिख रहा हूँ वैसे कैसे लिख के आने आपको, आगे नोट्स में आपको इनमें भी और अपडेट करके दे देंगे नोट्स में, ठीक है। तो विश्व स्तरीय विश्वसनीय लेखा प्रणाली है जिस लेन देन के कम से कम दो पक्ष प्रभावित होते हैं, एक को डेबिट और दूसरे को क्रेडिट लिखा जाता है, ठीक। दोहरा लेखा प्रणाली की विशेषता क्या होती है? भाई दोहरा लेखा प्रणाली की विशेषता होती है पद्धति में कम से कम दो खाते प्रभावित होते हैं, कम से कम दो खाते बता दिया, एक पक्ष को डेबिट और दूसरे पक्ष को क्रेडिट। इस यह प्रणाली सभी प्रकार के व्यवसायों, छोटे बड़े सभी के लिए उपयोगी होती है। ये पूर्णतः वैज्ञानिक पद्धति है और अंतिम खाते बनाते समय सभी आवश्यक समायोजन किए जाते हैं। अंतिम खाते जब बनेंगे तो सारे समायोजन हो जाएंगे। तीन चार बातें आपको ध्यान रखनी है। क्या ध्यान रखेंगे? दोहरा लेखा मैं भी आपको पूरी याद कराता हूँ। दोहरा लेखा प्रणाली के बारे में अगर परीक्षा में आपसे सवाल पूछता है, चूंकि ये आपके सिलेबस में मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है जो सिलेबस में लिखी हुई है, सवाल आने की पूरी संभावना है, ठीक है।
दोहरा लेखा प्रणाली इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डबल एंट्री सिस्टम। डैश समझ में आ गया? सवाल क्या क्या आ सकता है, पहले वो सवाल समझो। वो पूछेगा कि डबल एंट्री सिस्टम क्या है, पंद्रह शब्द में बताएं तो बताएंगे। डबल एंट्री सिस्टम की विशेषता क्या है, पंद्रह शब्द में बताएं, बता देंगे। डबल एंट्री सिस्टम के लाभ क्या है, पंद्रह शब्द में बताएं, बता देंगे। डबल एंट्री सिस्टम की कमियां क्या है, पंद्रह शब्द। और डबल एंट्री सिस्टम के चरणों के बारे में लिखो, इससे ज़्यादा सवाल नहीं आएगा। अब डबल एंट्री सिस्टम अगर लिखना है, थोड़ा पानी पी लेते हैं। अब सबसे पहले इसकी परिभाषा देखेंगे। अगर आपको परीक्षा में परिभाषा लिखनी हो तो क्या लिखेंगे? डबल एंट्री सिस्टम के बारे में परिभाषा क्या लिखेंगे? ऐसा लिखेंगे डबल एंट्री सिस्टम के बारे में कि <clears throat> मैं कुछ कीवर्ड बताता हूँ, आप उसको रट्टा मार लेना, लिख लेना। ये है कुछ कीवर्ड: वैज्ञानिक, कोमा पारदर्शी, कोमा विश्वसनीय, विश्व स्तरीय मान्यता प्राप्त। ये लाइन याद रह जाएंगी। क्या क्या है? ये एक साइंटिफिक है, ये ट्रांसपेरेंट है, ये इंटरनेशनल रिकग्नाइज है, लेखांकन की एक प्रणाली है, ठीक है, जिसमें क्या किया जाता है, जिसमें व्यवसायिक लेन देन के कम से कम दो पक्ष होते हैं, एक को डेबिट लिखा जाता है और दूसरे को क्रेडिट लिखा जाता है। छुट्टी सबसे पहले, या इसके जनक किसे कहा जाता है? लुकास पेसियोली को, इटली के हैं, याद रहे तो ठीक है, अदरवाइज कोई काम की बात नहीं है। तो तीन चार कीवर्ड क्या रखेंगे कि ये वैज्ञानिक है, पारदर्शी है, विश्व स्तरीय मान्यता प्राप्त है। और इसमें एक लाइन ये लिख दी, अगली लाइन क्या लिखेंगे? दोहरा लेखा, इसका मतलब कम से कम कितने खाते प्रभावित होंगे? दो खाते प्रभावित होंगे, दो खाते। अब दो खातों के नाम क्या है? एक को डीआर लिखा जाएगा, दूसरे को सीआर लिखा जाएगा, डेबिट और क्रेडिट। ठीक, अगला इसके जनक हैं लुकास पेसियोली, लुकास पेसियोली।
ये लो भाई, इससे ज़्यादा कोई कितना भी बड़ा चार्टेड अकाउंटेंट हो वो लिख ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि इस पंद्रह शब्द में आएगा तो इतना लिखना है और पचास में आए तो इसकी विशेषता लिखनी है आगे। समझ में आ गई बात ये? तो केवल पंद्रह शब्द आपके तैयार हो गए। क्या क्या बताओगे? पारदर्शी है, वैज्ञानिक है, विश्व स्तरीय मान्यता प्राप्त है, लेखांकन की एक प्रणाली है जिसमें कम से कम दो खाते प्रभावित होते हैं, एक को डेबिट और दूसरे को क्रेडिट लिखा जाता है। बात समझ में आ गई? जनक कौन है इसके? लुकास पेसियोली। वापस बता दो, कोई दो कीवर्ड बताओ डबल एंट्री सिस्टम के। एक तो वैज्ञानिक है और एक पारदर्शी है और विश्व स्तरीय मान्यता प्राप्त है। कितने खाते प्रभावित होंगे? दो खाते। एक को क्या लिखा जाएगा और एक को क्या लिखा जाएगा? डेबिट। एक को सी आर, एक को डी आर लिखा जाएगा। फादर कौन है इसके जनक? लुकास पेसियोली। खत्म। अब विशेषता, तो जैसे ही विशेषता का सवाल आता है, विशेषता देखो आ, ये बात मुझे बार बार बोलनी पड़ती है, चूँकि रिवीजन की क्लास है इसलिए इन चीज़ों को समराइज करके शॉर्ट फॉर्म में फटाफट आपको प्रेजेंट कर रहे हैं। समझ में आ गई बात ये? अब विशेषता देखें तो विशेषता वही विशेषता जो इसकी किसमें है, परिभाषा में सारी विशेषता आ चुकी। ये देखो विशेषता रही, ये विशेषता इसकी क्या क्या विशेषता है। इस पद्धति में कम से कम कितने खाते प्रभावित होंगे? कम से कम दो खाते प्रभावित होंगे। एक पक्ष को डेबिट और दूसरे को क्रेडिट लिखा जाता है। सारे व्यवसाय, छोटा हो बड़ा हो मध्यम हो, सबके लिए कारगर है, पूर्णतः वैज्ञानिक है, पारदर्शी है, विश्व स्तरीय मान्यता प्राप्त प्रणाली है। और इसमें लिख देंगे अंतिम खाते बनाते समय सभी आवश्यक समायोजन किए जाते हैं। लुकास पेसियोली इसके जनक है, सार्वभौमिक है। मतलब इसकी परिभाषा जो है, परिभाषा ये विशेषता ही है कि ये दोहरा लेखा प्रणाली वैज्ञानिक विधि, वैज्ञानिक पारदर्शी है। इसमें कम से कम दो खाते प्रभावित होते हैं, एक खाते को डीआर है, एक को सीआर है। लुकास पेसियोली इसके जनक है। सभी व्यवसायों के लिए ये उपयोगी, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो। ये हो गया इसका दोहरा लेखा प्रणाली का अर्थ और दोहरा लेखा प्रणाली की विशेषता। थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है पर इसको समराइज फॉर्म में कर रहे हैं, अपन रिवीजन कर रहे हैं इसलिए। आगे देखो, दोहरा लेखा प्रणाली के सिद्धांत या नियम। देखो, इस प्रणाली में लेखा पुस्तकों में लेन देन को कुछ निश्चित नियमों के आधार पर दर्ज किया जाता है। हर कोई ये काम नहीं कर लेता है। जब आपको दोहरा लेखा प्रणाली का काम करना होता है तो उसके लिए बहुत प्रशिक्षित व्यक्ति की आवश्यकता होती है। ये इसकी कमी भी है, इसमें एक ट्रेंड आदमी चाहिए। आप जैसे और मेरे जैसे लोग इसको मेंटेन नहीं कर पाएंगे, अपन इसको समझ ही नहीं पाएंगे सिस्टम को। तो व्यक्तिगत खातों के लिए, वास्तविक खातों के लिए, नाममात्र के खातों के लिए इसके कुछ नियम है। क्या परीक्षा में पूछे जाएंगे? ना, बिल्कुल नहीं। एग्जामिनर ज़्यादा से ज़्यादा आपको लेखा प्रणाली का अर्थ पूछेगा, इसकी विशेषता पूछेगा, इसके चरण पूछेगा, ज़्यादा हो तो लाभ पूछ ले, इसके अलावा नहीं पूछेगा। इसमें कोई टेक्निकली वो कोई चार्टेड अकाउंटेंट नहीं है और आपको चीज़ें नहीं पूछेगा वो, ठीक।
व्यक्तिगत खातों के लिए पाने वाले के खाते को नाम लिखे जाते हैं और वस्तु के खाते को जमा लिखे जाते हैं, डीआर और सीआर। वास्तविक खातों के लिए आने वाली वस्तु के खाते के नाम में लिखे जाते हैं और जाने वाली वस्तु के लिए जमा लिखे जाते हैं, डीआर और सीआर। और नाम मात्र के खातों के लिए समस्त खर्चों और हानियों के खातों को लिखो एवं समस्त आमदनी और लाभ के खाते को जमा करो, डीआर और सीआर। सर ये क्या बता दिया डीआर सीआर, मेरी गलती हो गई कि अलग से छप गया, परीक्षा के लिए कोई काम का नहीं है। आगे बढ़ते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन ये है, दोहरा लेखा प्रणाली के लाभ क्या है, लाभ लिखे, ये परीक्षा में आने वाली सब संभावना सवाल की। तो देखिए दोहरा लेखा प्रणाली के लाभ क्या है। अब लाभ वही हैं जो पीछे आ गए, वैज्ञानिक है, पारदर्शी है, विश्व स्तरीय है, वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित है, इसलिए विश्वसनीय है। इस लेखा प्रणाली से तुलनात्मक विश्लेषण किया जा सकता है, बता दिया मैंने आपको। ये जब आप एनालिसिस करते हैं, कंपैरिजन करते हैं, उस टाइम बहुत बढ़िया रहता है। इस प्रणाली में अशुद्धि और कपट को आसानी से पकड़ा जा सकता है। ये पता लग गया लास्ट में दोनों मैच नहीं कर रहे तो अशुद्धि कपट आसानी से इसको क्या करेंगे, पकड़ सकते हैं। यह समस्त लेन देन और पूर्ण व्यय का विश्वसनीय रिकॉर्ड है, ये रिकॉर्ड तैयार करता है। इसमें व्यवसाय के शुद्ध लाभ और शुद्ध हानि की जानकारी प्राप्त की जा सकती है और यह व्यवसाय की आय व्यय परिसंपत्तियां पूर्ण देयताओं की जानकारी देता है। भाई ये छह विशेषता है इसकी। अकेली विशेषता पूछने की संभावना कम है कि दोहरा लेखा प्रणाली की विशेषता लिखो, लाभ लिखो। तो आप ध्यान रखें कि अगर लाभ पूछता है तो आप इस सवाल को ऐसे लिख के आएंगे, जैसे विशेषता लिख रहे हैं वैसे ही लाभ लिखने हैं। दोहरा लेखा प्रणाली के लाभ क्या क्या है, तो कोई चार से पांच लाभ। पहला लाभ क्या है कि ये वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित है, इसलिए वे विश्वसनीय है। इसमें बहुत सिस्टमेटिक लिखा जाता है, इसलिए विश्वसनीय है। इसे लेखा प्रणाली से तुलनात्मक अगर आपको विश्लेषण करना है, वो तुलनात्मक विश्लेषण से क्या हो पाता है, संभव हो पाता है। इस प्रणाली में अशुद्धियाँ और कपट जो है उनको आसानी से पकड़ा जा सकता है। तो पहली विशेषता क्या होगी, याद करो जरा, वैज्ञानिक है। अगर वैज्ञानिक है इसलिए तुलना कर लेंगे, तुलना करेंगे तो अशुद्धि कपट पकड़ लेंगे। तीन याद हो गई, रिपीट करो। देखो मैं याद कराता हूं आपको, एक लाइन पकड़ो कि ये क्या है, वैज्ञानिक है। वैज्ञानिक है इसलिए कैसी हो गई है, विश्वसनीय हो गई। वैज्ञानिक है इसलिए क्या किया जा सकती है, इससे तुलनात्मक अध्ययन संभव है। तुलना करेंगे इसका मतलब अशुद्धि और कपट को क्या कर लेंगे, आसानी से पकड़ लेंगे। अब ये समस्त लेन देन और पूर्ण व्यय का विश्वसनीय रिकॉर्ड है, तो वैज्ञानिक है और व्यय का विश्वसनीय रिकॉर्ड है। व्यवसाय के शुद्ध लाभ और शुद्ध हानि का इसमें आप क्या कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं। और अंतिम है कि व्यवसाय की आय व्यय परिसंपत्तियां पूर्ण देयताओं की जानकारी देता है। और एक और लिख सकते हैं कि व्यवसाय की जो वास्तविक स्थिति है, ये वास्तविक स्थिति को प्रकट करने में, बयां करने में सहायक होता है। समझ में आ गया? तो बताओ कोई तीन विशेषता तो कम से कम बताओ ही। पहली वैज्ञानिक है, विश्वसनीय है, पारदर्शी है, तुलनात्मक इससे विश्लेषण संभव है, अशुद्ध या कपट को आसानी से पकड़ा जा सकता है, व्यवसाय की वास्तविक स्थिति का पता, लाभ हानि की स्थिति का पता और व्यवसाय से संबंधित आय व्यय परिसंपत्ति आदि की जानकारी। अच्छा, कमियां क्या है? कमियां आपको इतनी देर में ये पता लगा होगा कि साहब इसकी कमी ये है कि पहली बात तो इस पद्धति के लिए योग्य व प्रशिक्षित व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। ये खर्चीली पद्धति, इसमें कई पुस्तकें रखनी पड़ती है, कई सारे मोटे मोटे बही खाते तैयार करने पड़ते हैं इसके लिए। आगे चरण आएंगे तब पता लगेगा। क्षतिपूर्वक अशुद्धियों को पकड़ना बहुत मुश्किल है। क्षतिपूर्वक अशुद्धियों का मतलब जैसे राम को रमा लिख दिया तो वो फिर पकड़ना तो मुश्किल हो जाएगा ना उसे। अगर कोई लेन देन की प्रविष्टि एंट्री होने से छूट जाए, ये तो ज़बरदस्ती की कमी है, कोई एंट्री होने से छूट जाए तो उसको पकड़ नहीं सकते। तो इसका मतलब है कि ये जो पद्धति है दोहरा लेखा प्रणाली है, आपको पूछे कि दोहरा लेखा प्रणाली की हानियां बताओ, कमियां बताओ। कमियां, कमियों पहली तो ये है कि इसके लिए बहुत ट्रेंड आदमी चाहिए, तो जो छोटे व्यवसाय उसके लिए उपयुक्त नहीं है। दो चीज़ें लिखेंगे यहाँ पे, खर्चीली पद्धति है, अधिक पुस्तकें रखनी पड़ेंगी, खर्चीली पद्धति है इसलिए। हाँ, क्षतिपूर्वक अशुद्धियाँ जो होती हैं उनको पकड़ना बहुत मुश्किल है। और अगर कोई प्रविष्टि, कोई एंट्री, लेन देन की प्रविष्टि को छूट गई रिकॉर्ड करने में, तो तो फिर इस पद्धति से उसको पकड़ना मुश्किल है। ये इसकी क्या बता दी आपको मैंने, कमियां बता दी। तो आपको दो चीज़ें समझ में आ गई होंगी। पहली चीज़ दोहरा लेखा प्रणाली की परिभाषा बताओ एक सांस में। एक सांस का मतलब सांस तो ले लो आराम से, कि वैज्ञानिक है, पारदर्शी है, विश्व स्तरीय मान्यता प्राप्त है, लेन देन के कम से कम दो खाते प्रभावित होते हैं, एक को डीआर लिखा जाता है, दूसरे को सीआर, जनक लुकास पेशियोली है। इसकी विशेषता क्या है? विशेषता वही है जो इसकी परिभाषा है, वैज्ञानिक है, पारदर्शी है, विश्व स्तरीय मान्यता प्राप्त ये पद्धति है। अशुद्धि और कपट को इसमें आने से आप पकड़ सकते हैं। व्यवसाय की शुद्ध लाभ आने का पता, व्यवसाय की वास्तविकता का पता लगाया जा सकता है, आय व्यय परिसंपत्ति आदि का पता लगाया जा सकता है। कमियां क्या क्या है? कमियां इसकी पहली तो यही समझ में आती है कि इसकी कमी पहली ये है कि योग्य और प्रशिक्षित व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। दूसरा, इसमें अधिक पुस्तकें आपको रखनी पड़ती है, खर्चीली पद्धति है ये।
अगर हाँ कोई प्रविष्टि छूट गई तो नहीं, और क्षतिपूरक अशुद्धियों को पकड़ना बहुत मुश्किल है। ये हो गई आपकी दोहरा लेखा प्रणाली। दोहरा लेखा प्रणाली के कुछ चरण है, उसको थोड़ा सा और देख लेते हैं। देखो यहाँ से एक दोहरा लेखा प्रणाली के चरण है, उन चरणों को पहले महाजनी बही खाता पढ़ के और उसको क्लियर करते हैं। <clears throat> अब ये महाजनी बही खाता प्रणाली क्या है? देखिए, महाजनी बही खाता प्रणाली भारतीय परंपरा में अपना एक विशेष स्थान रखती है। ये प्रणाली पूर्णतः स्वदेशी प्रणाली है। सारा लेखांकन स्थानीय भाषा में होता है, इसे समझना आसान है, परंतु वर्तमान में कंप्यूटर में धीरे धीरे प्रणाली सीमित होती जा रही है। प्राय मध्यम दर्जे के व्यवसायी जिनका साधन सीमित होता है इस प्रणाली का उपयोग करते हैं। इसमें मोटी मोटी बही में क्या होती है, सलवटें होती है, उनका प्रयोग किया जाता है। ठीक। <clears throat> हाँ, आपने देखा होगा कि महाजनी, ये सिलेबस में महाजनी बही खाता आपके लिखा हुआ नहीं है, आपके डबल एंट्री सिस्टम लिखा हुआ है। ये भी वैज्ञानिक है, वैज्ञानिक विधि से लिखा जाता है इनको। इसमें भी कई सारे पक्ष प्रभावित होते हैं, कई सारे खाते, कई सारी पुस्तकें इसके लिए रखनी पड़ती है। हाँ, ये सिस्टम है आपके महाजनी बही खाता प्रणाली। मेरे हिसाब से सवाल आने की संभावना नील है। ये जरूरत आप लोगों को नहीं है। अब दो दो चीज़ें जिन पे अभी और चर्चा करनी है। एक करनी है आपको चरण और एक थोड़ा सा महाजनी बही खाता के बारे में। अब ये तो एक बार बेसिक आप लोगों ने जान ही लिया क्या क्या चीज़ें हैं, तो अभी तक थोड़ा सा रिकॉल करते हैं चीज़ों को, है ना। कॉम्प्लिकेटेड हो गई होंगी ऐसा लग रहा मुझे। और सबसे पहली चीज़ अपन ने क्या देखी, अभी एक बार देखो रिकॉल करते हैं, सब चीज़ें वापस से समराइज कर देंगे। एक बार देखी इकहरी लेखा प्रणाली, एक देखी दोहरी लेखा प्रणाली, और एक देखा अपन ने महाजनी। ठीक, अभी तक ये तीन ही तो चीज़ हैं जो काम की है परीक्षा के लिए, जो आप परीक्षा में आ सकती है। इकहरी लेखा प्रणाली, दोहरी लेखा प्रणाली और महाजनी बही खाता। बताओ सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी है परीक्षा के लिए? क्यों दोहरा लेखा प्रणाली सबसे इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यही केवल सिलेबस में लिखी हुई है। पर मान लो कि ये है सी, ये अंग्रेजी का सी लेटर है, तो आपको पहले क्या सीखना पड़ेगा? ए भी सीखना पड़ेगा और बी भी सीखना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा, पूरा नहीं, थोड़ा थोड़ा ए और बी को, फिर सी पर चल चलेंगे। इक्यारी लेखा प्रणाली से तो सवाल नहीं आ सकता, क्यों? इसमें कुछ है नहीं लिखने लायक। क्या लिखोगे? वही इक्यारा लेखा प्रणाली लेखांकन की एक सरल प्रक्रिया है और जिसमें केवल एक ही खाते में चीज़ों को लिखा जाता है। छोटे व्यवसायी जो है, दूध वाला, सब्जी वाला, चाय वाला, इसका प्रयोग करता है। हो गया है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है दोहरा लेखा प्रणाली पर एक महाजनी बही खाता और है। तो मैं महाजनी बही खाते की एक परिभाषा आपको बताता हूँ मैं, वैसे तो आपको पता लग गया, पर ऐसा लिखेंगे कि लेखांकन की प्राचीन और एक भारतीय पद्धति है, इसकी परिभाषा इसको लेते फिर इसकी डिटेल से और बात करेंगे। तो चलो मैं लिखता हूँ महाजनी बही खाता के बारे में। महाजनी परीक्षा के लिए सिलेबस में नहीं लिखी हुई, इसलिए कोई काम की नहीं, पर क्या पता कभी आए तो कम से कम अपने को बीस तीस शब्द पचास शब्द तो तैयार होने ही चाहिए। महाजनी बही खाता क्या एक प्राचीन है और एक भारतीय लेखांकन पद्धति है, भारतीय लेखांकन पद्धति है। अच्छा, ये एक लाइन हो गई। अब दूसरा क्या, महाजनी में लेन देन को क्या करते हैं, एक पुस्तक में लिखते हैं, एक पुस्तक में लिखते हैं और उस पुस्तक को क्या कहा जाता है, बही कहा जाता है। बही, कि भाई बही लेके आ जाना। और ये बही कैसी होती है, इसका कवर कैसा होता है, लाल, और पृष्ठ कैसे होते हैं इसके, पीले। ये जरूरी नहीं है, पृष्ठ पीले होते हैं। हाँ, वो चावल चावल इनका प्रयोग करते हैं और इसमें सलवटे लगा के, सलवटे लगा के रखते हैं। बात समझ गए। और लेखांकन के इसके कैसे नियम होते हैं, पारंपरिक नियम होते हैं। मान लो इतना कभी पूछेगा नहीं आपको परीक्षा में, पर फिर भी आए। अच्छा, महाजनी बही खाता जो है इसकी विशेषता क्या है? विशेषता पहली बात तो ये कि जो महाजनी बही खाता है, ये आपको सारे नोट्स में मिल जाएंगे, केवल आपको सुन लो और रीड आउट कर लो। महाजनी बही खाता इसकी विशेषता क्या है कि महाजनी बही खाता है, इसमें पूर्ण रूप से वैज्ञानिक सिद्धांतों का पालन किया जाता है, वो कंप्लीटली वैज्ञानिक होता है ये भी। इसमें दोहरा लेखा प्रणाली के नियम लागू किए जाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय रूप से इसे मान्यता नहीं मिली हुई है और इसमें काली स्याही का सामान्यतः प्रयोग किया जाता है। पृष्ठ कैसे होते हैं, पीले, कवर कैसा होता है, लाल। जो बनी है उनके पास में देखना सी वही मिलेगी। हाँ, ऐसी महाजनी बही खाता इसको बोला जाता है। हाँ, और कमियां क्या है, कमियां, कमियां इसकी पहली बात तो इसको वैज्ञानिक, इसको अंतर्राष्ट्रीय रूप से मान्यता नहीं मिला हुआ है और ये भी एक जटिल प्रक्रिया है बस।
प्रशिक्षित और योग्य कुशल व्यक्ति की आवश्यकता होती है। कहते हैं ना, वो बनिए के पास रहा था और उसने बहुत सारा ज्ञान ले लिया, ये बही का ज्ञान ले लिया। अब बताओ बही खाते पर अगर सवाल आता महाजनी बही खाते पर तो क्या लिखोगे? अब बता दो कि लिखेंगे कि ये भारतीय है और प्राचीन लेखांकन की एक पद्धति है जिसमें लेन देन को एक पुस्तक में लिखा जाता है, उसे बही कहा जाता है। बही कैसी होती है? लाल रंग की होती है, पृष्ठ पीले होते हैं, काली स्याही का प्रयोग किया जाता है। विशेषता क्या है? विशेषता ये कि इसमें भी दो खाते कम से कम प्रभावित होते हैं और पूर्णतः वैज्ञानिक पद्धति पर यह आधारित होती है और दोहरा लेखा प्रणाली की तरह होती है, दो खाते प्रभावित होते हैं और भारतीय पद्धति है, प्राचीन पद्धति है ये। कमियां क्या है? कमियां एक तो अंतर्राष्ट्रीय रूप से इसे मान्यता नहीं मिली हुई है और दूसरा जटिल है, प्रशिक्षित और योग्य लोगों की आवश्यकता होती है। दो चीज़ें अभी तक कर ली, इकहरी लेखा प्रणाली और महाजनी बही खाता। अब बात करते हैं डबल एंट्री सिस्टम की, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दी, दोहरा लेखा प्रणाली डीएस। अच्छा क्या है ये? तीन नाम है इसमें, दोहरा लेखा प्रणाली, तीन ही परिभाषा में आते हैं कि क्या है ये? वैज्ञानिक है, पारदर्शी है, विश्वसनीय है और विश्व स्तरीय मान्यता प्राप्त इस एक लेखांकन की पद्धति है। कम से कम कितने खाते प्रभावित होते हैं? दो, जिसमें एक को डीआर लिखा जाता है, दूसरे को सीआर लिखा जाता है। समझ में आ गया? और लुकास पेशियोली इसके जनक है। समझ में आ गया? ये इसकी सारी की सारी विशेषता हो गई। इसमें आपको एक फॉर्मूला लिख के आना है, अगर आप लिख दो तो, कि ये इसकी परिभाषा लिख के फॉर्मूला उसे आपको लिखा मिलेगा अपने नोट्स में, चिंता नहीं है। एक फॉर्मूला लिखना, समता प्लस दायित्व बराबर संपत्ति। भाई इसकी टेली करनी होती है, टेली वेली ना आपको करनी है, ना मुझे करनी है, ना जरूरत है एग्जामिनर को। ये एक फॉर्मूला और बता क्या जाना इस परिभाषा के नीचे प्रत्येक लेन देन के व्यवहार के बाद में टेली किया जाता है। अब एक अंतिम सवाल इससे रह गया कि इसके चरण है, दोहरा लेखा प्रणाली के चरण। एक बार और चिंता नहीं करें, मैं इसको और समराइज करूंगा अभी दो मिनट बाद में। देखिए अब हेडिंग है अपना दोहरा लेखा प्रणाली के चरण। आप सोचेंगे यार सर पहले आपने इकहरी बता दी, फिर बीच में महाजनी बता दी, फिर डबल बता रहे हो। ना ना ना, सभी क्लियर कर दूंगा मैं भी, मुझे पाँच मिनट का टाइम दीजिए आप। अगले पाँच मिनट में साफ हो जाएगा मामला, साफ हो जाएगा, साफ हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा आपके दिमाग में।
हाँ क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे, ब्लॉक्स क्लियर नहीं, क्रिस्टल क्लियर। चरण कितने इसके? चार चरण है भाई, ये परीक्षा के लिए बहुत काम का है। पहला चरण इसका कौन सा है? आर सी सी एस है। तो इसका चरणों के नाम याद करो। पहला चरण है अभिलेखन, रिकॉर्ड। अभी देखो एक एक बोर्ड की एक स्लाइड पे जितना पढ़ा पूरा ले लेंगे, अभिलेखन। दूसरा है क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण। तीसरा है तीसरा है संक्षिप्तीकरण और चौथा है संवहन। रट्टा मारना पड़ेगा इसका, परीक्षा में सीधा सीधा पूछेगा दोहरा लेखा प्रणाली के चरण बताओ, कितने चरण हैं? चार। पहला चरण कौन सा है? अभिलेखन, इसको बोलते हैं रिकॉर्ड करना। एक एक लाइन लिखाता हूं इनकी। दूसरा चरण है वर्गीकरण, इसको बोलते हैं क्लासिफिकेशन। तीसरा है समराइजेशन, समरी करना। और चौथा है कम्युनिकेशन, मतलब सूचनाओं को प्रेजेंट करना, प्रस्तुत करना। ठीक है, इंग्लिश में क्या याद रखेंगे? R C S C, R C S C ये चरण है, याद करने पड़ेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट चरण है। देखो जब भी दोहरा लेखा प्रणाली तैयार करेंगे तो उसमें इन चरणों को फॉलो करते हैं। रिकॉर्ड में क्या होता है? रिकॉर्ड में जो वित्तीय व्यवहार है उनको प्राथमिक बही जो होती है, अर्थात जो जर्नल होता है उसमें रिकॉर्ड किया जाता है। तो जर्नल में इनको क्या किया जाता है? प्राथमिक बही में इसको रिकॉर्ड किया जाता है। दूसरा जो चरण है इसमें लेजर बनाए जाते हैं, तो इसमें लिखेंगे लेजर बनाए जाते हैं। तीसरे चरण में क्या बनाए जाते हैं? तलपट। और जो चौथा चरण होता है, ये चौथा चरण फाइनल चरण होता है, इसमें सूचनाएं उपलब्ध करवाई जाती हैं। आप सोच रहे हो सर हमें बिल्कुल याद नहीं हुआ, क्या बता रहे हो। देखो जब भी दोहरा लेखा प्रणाली तैयार की जाती है, दोहरा लेखा प्रणाली, तो दोहरा लेखा प्रणाली जब आप एंट्री करते हो तो पहले चरण में फाइनल बुक तैयार नहीं कर देते हो। पहले होता है प्राथमिक बहियों में चीज़ों को लिखना, फिर उनका क्लासिफिकेशन करना, फिर उनका तलपट बनाना और फिर फाइनल सूचना तैयार करना। मान लो परीक्षा में या अभी पढ़ते टाइम आपको याद ही नहीं हो रही है, पता नहीं क्या पढ़ा रहे हैं, तो एक चीज़ रट तो सकते हो ना कि दोहरा लेखा प्रणाली, सवाल ऐसे आएगा।
जो सवाल आएगा वो दिखाओ आप इस प्रकार से, ऐसे आएगा। दोहरा लेखा प्रणाली के चरण बताओ, चरण लिखो बस। तो जैसे ही चरण लिखा, उत्तर शुरू किया, कह देंगे चरण इसके होते हैं चार, जैसे चार जैसे चरण। पहला चरण रिकॉर्ड, अभिलेखन। ये रट तो सकते हो ना भाई, अशोक के अभिलेख आपने पढ़े होंगे, अभिलेख कर दिया। दूसरा वर्गीकरण करते ही हर चीज का वर्गीकरण। तीसरा संक्षिप्तीकरण करते ही हैं अपन हिंदी में, संक्षिप्तीकरण ऐसे लिखते हैं क्या? ये मात्रा छोटी आएगी संक्षिप्तीकरण में, छोटी आएगी मात्रा, राइट। करण की वजह से मात्रा इधर वाली बड़ी। और अंतिम वन। देखो दो में से दो नंबर इसमें आएंगे। अब आप क्या लिखेंगे कि प्राथमिक बही में लिखा जाएगा, प्राथमिक बही उसको बोलते हैं जर्नल। इसमें क्या किया जाएगा, लेजर बनाए जाते हैं, लेजर बनाए जाते हैं। और तीसरे में तय से तीन, तय से तलपट, तलपट और विवरण तैयार किए जाते हैं, तलपट और वित्तीय विवरण, वित्तीय विवरण। सोचो कि ये अगर पंद्रह सौ में आए तो इसमें अनावश्यक रामायण पढ़ेंगे, जबकि जगह तो बची नहीं है इतना लिखने में भी। और अंतिम सेवन में क्या लिखेंगे, सूचनाएं उपलब्ध करवाएंगे। ये हो गया आपका चरण। मान लो समझ में नहीं आए ना तो रट तो लो यार, चार चीजें रटवाई है। अशोक के अभिलेख याद करते हैं, उनका वर्गीकरण करते हैं, हिंदी में संक्षिप्तीकरण करते हैं, साइंस में संवहन करते हैं। ये चरण है इसके। बात समझ में आ गई। क्वेश्चन है कि दोहरा लेखा प्रणाली का परिचय देते हुए इसके चरणों के बारे में लिखो, तो परिचय दे देंगे, ये चरण लिख देंगे। ये पचास शब्द का सवाल आपके फिफ्टी वर्ड का तैयार हो गया। बात समझ में आ गई। ये दोहरा लेखा प्रणाली आपकी पूरी हो गई। अब अब अभी तक जो पढ़ा मैं उसको एक बार और समराइज कर देता हूँ, क्योंकि मुझे डर लग रहा है कि आप कहीं गलत नहीं करके आ जाओ। तो सबसे पहला, अब मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। सबसे पहले अपन ने क्या पढ़ा बताओ। पहले अपने लिखा syllabus. syllabus में कितने बिंदु बताओ जरा, तीन। पहला बिंदु कौन सा है, लेखांकन। दूसरा अंकेक्षण, तीसरा बजट।
लेखांकन के कितने पार्ट हैं? तीन। पहला पार्ट कौन सा है? दोहरा लेखा प्रणाली। इसका मतलब इकहरी लेखा प्रणाली सिलेबस में नहीं है, महाजनी बही खाता सिलेबस में नहीं है। तो सिलेबस वाली बात ही लिख देता हूँ ताकि वो रिवाइज करवाऊँ आपको मैं। तो पहले ये दोहरा लेखा प्रणाली, डबल एंट्री सिस्टम। अभी एक ही बात पढ़ी है पढ़ने, एंट्री सिस्टम, और उसके बाद सिलेबस में क्या लिखा हुआ है वो तो बाद की बात है, वित्तीय विवरण आगे पढ़ेंगे। तो डबल एंट्री सिस्टम का सबसे पहले अपन ने क्या देखा कि सिलेबस में जो लिखा उसको तो याद करें पूरा, अर्थ, विशेषता, अभी देखो याद हो जाएगा, लाभ, हानियां, और अंतिम इसकी क्या देखे, चरण। सिलेबस में तो लिखा हुआ केवल इतना ये, बाकी अपने थोड़ी रामायण और भी पढ़ ली, इकहरी लेखा प्रणाली की पढ़ ली और महाजनी बही खाता की पढ़ ली, कोई बात नहीं। दोहरा लेखा प्रणाली का अर्थ बताओ, तीन कीवर्ड बताने हैं। पारदर्शी है ये, बताओ क्या ये वैज्ञानिक है, और विश्व स्तरीय क्या है ये, मान्यता प्राप्त है, और इसके फादर कौन है, लुकास पेशियोली, लुकास पेशियोली। और इसमें कम से कम कितने खाते प्रभावित होते हैं, दो। और फॉर्मूला क्या बताया था, समता प्लस दायित्व इक्वल टू संपत्ति, हो गया इसका अर्थ। विशेषता ये की है, पारदर्शी है, वैज्ञानिक है, मान्यता प्राप्त है, दो चरण इसमें प्रभावित होते हैं, कम दो खाते प्रभावित होते हैं, एक ओ डी आर एक ओ सी आर। लाभ ये क्या है, इसमें क्या होता है, तरीके को आ, मतलब आप एंट्री है वो साइंटिफिक तरीके से कर सकते हैं, व्यापार की लाभ आने का पता लग सकता है, तुलनात्मक विश्लेषण संभव है, और इसमें कपट है, अशुद्धि हानि उनको आसानी से पकड़ सकते हैं। कमियां क्या है, कमियां तो वही यही है कि इसमें प्रशिक्षित व्यक्ति की आवश्यकता होती है, योग्य प्रशिक्षित व्यक्ति चाहिए, खर्चीली पद्धति है ये, और अगर कोई क्षतिपूरक हानि है उसका पता, अशुद्धि का पता नहीं लगाया जा सकता, और कोई प्रविष्टि छूट जाए उसका पता नहीं लगाया जा सकता। चरण बताओ कितने, चार। पहला अभिलेखन, दूसरा वर्गीकरण, तीसरा संक्षिप्तीकरण, सहवन हो गया। तलपट कौन से बनाए जाएंगे, तीसरे में तलपट, लेजर लाइट दो पे डालते हैं, दूसरे पे लेजर। आर्मी का जनरल एक होता है तो जनरल एक, और सूचना सेवन कर देंगे तो यहाँ पे सेवन। याद हो गया। बताओ तलपट कौन से बनाए जाते हैं, तय से तलपट, तय से तीन, लेजर लाइट सामने वाले पे डालते हैं दूसरे पर, तो दूसरा दूसरे में लेजर बनाए जाते हैं। पहले में आर्मी का जर्नल एक होता तो जर्नल पहले में तैयार किए जाते हैं और लास्ट में सूचना उपलब्ध करा देंगे। ये आपका दोहरा लेखा प्रणाली कंप्लीट हो गया है। ठीक है, अब देखेंगे आगे। अब अगला जो टॉपिक है अपना, अब थोड़ा सा इकहरी लेखा प्रणाली के बारे में बता देता हूँ और महाजनी बही खाता के बारे में बता देता हूँ बोल के।
सिलेबस में ये लिखा हुआ है। अब बताओ इकहरी लेखा सिंगल एंट्री सिस्टम क्या है? भाई कुछ नहीं है, इसमें लेन देन छोटे जो व्यापार व्यवहार होते हैं उनको लिखा जाता है, एक ही खाता होता है, एक ही पक्ष इसमें लिखा जाता है, छोटे व्यवसाय के लिए उपयोगी है, खत्म। कोई पारदर्शी नहीं, कोई वैज्ञानिक नहीं है, कोई मान्यता प्राप्त नहीं है। महाजनी वही खाता क्या है? ये भारतीय प्राचीन पद्धति है जिसमें लेखा एक पुस्तक में किया जाता है, उसे बही कहा जाता है। बही लाल रंग की होती है, पृष्ठ पीले होते हैं और पारंपरिक पद्धति है, वैज्ञानिक तरीका होता है इसमें, वैज्ञानिक विधि से कम से कम दो खाते इसमें प्रभावित होते हैं। कमी की इसको मान्यता प्राप्त नहीं है, इसमें भी उच्च प्रशिक्षित व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। खत्म। अब चलते आगे। अब अपना टॉपिक है वित्तीय विवरण विश्लेषण की तकनीक। ये टॉपिक है, ये सबसे अंत में करेंगे पूरा देखने के बाद में। अब जो अपना टॉपिक रहेगा वो रहेगा, ये तो बहुत अब आसान सा है। अभी देखो सिलेबस में चलते हैं, ये एक टॉपिक छोड़ रहे हैं अभी अपन वित्तीय विवरण विश्लेषण का, सबसे अंत में इसी को करेंगे। ये टोटल अपने सात आठ टाइप के हैं जिनको अपने को देखना है। अब ये हो गया अपना सिलेबस पे वापस नज़र दौड़ाते हैं। अपने सिलेबस में पहली बात क्या लिखी हुई है, दोहरी लेखा प्रणाली, फिर लिखा हुआ है वित्तीय विवरण विश्लेषण की तकनीक, तकनीक एक बार छोड़ दी, और दो प्रकार के लेखांकन कौन कौन सा, उत्तरदायित्व है और सामाजिक लेखांकन। परीक्षा में सीधा सीधा पूछेगा क्या, इधर देखो ये लिखा हुआ, उत्तरदायित्व लेखांकन की परिभाषा दो, उत्तरदायित्व लेखांकन की विशेषता बताओ, उत्तरदायित्व केंद्रों के बारे में बताओ, उत्तरदायित्व के लाभ क्या है, उत्तरदायित्व की सीमाएं क्या है। हो गया पूरा, समझ में आ गया क्या? इसका मतलब जब भी पढ़ें अनावश्यक रामायण नहीं पढ़ें, पॉइंट पे आ जाएं सीधा सीधा। देखिए ये लिखा हुआ है उत्तरदायित्व एवं सामाजिक लेखांकन, बहुत अच्छे तरीके से नोट्स में मेंशन किया हुआ है, आपको कुछ ज़्यादा खास नहीं करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है। क्लास अगला पार्ट इसका, अगले वाले पार्ट में इसका कंप्लीट करते हैं। अभी टेक्निकल इश्यू है थोड़ा सा, इस वजह से इसमें कंप्लीट हो नहीं पाएगी अपनी क्लास, ठीक है। तो।